बीबीसी दुनिया में आज देखिए, इसराइल-लेबनान बॉर्डर पर बढ़ता तनाव। तनाव बढ़ने से सैन्य संघर्ष की है आशंका। इसराइल और लेबनान के हिजबुल्लाह के बीच साल 2006 में हुई थी आखिरी जंग। विस्तार से बात कवर स्टोरी में। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Vidit Mehra. क्या इसराइल और लेबनान के बीच फिर बिगड़ेंगे हालात? बात करेंगे कार्यक्रम में, लेकिन पहले हेडलाइंस। यूक्रेनी राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की की कथित हत्या की साजिश के आरोप में एक महिला हिरासत में। यूक्रेनी सिक्योरिटी सर्विस का दावा, महिला एक भीषण हवाई हमला करने में रूस की कर रही थी मदद। रूस ने इस मामले में अभी तक कुछ भी कहने से किया इनकार। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की संसद सदस्यता बहाल। शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरनेम मानहानि वाले मामले में राहुल गांधी की सजा पर लगा दी थी रोक। उसके बाद सोमवार की सुबह लोकसभा सचिवालय ने उनकी सदस्यता बहाली का जारी किया आदेश। मणिपुर हिंसा की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने बनाई कमेटी। इस कमेटी में होंगे हाईकोर्ट के तीन पूर्व जज। मणिपुर में पिछले तीन महीने से मैतई और कुकी समुदाय के बीच जारी है हिंसा। अब तक डेढ़ सौ से ज्यादा लोगों की हो चुकी है मौत। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। इसराइल और लेबनान में आखिरी बार साल 2006 में जंग हुई थी। उसके बाद से कमोबेश दोनों की सीमा पर शांति बनी हुई है, लेकिन पिछले कुछ महीनों से हालात में काफी बदलाव देखे जा रहे हैं। कभी लेबनान की तरफ से इसराइल में रॉकेट दागे जा रहे हैं तो कभी इसराइल हवाई हमले कर रहा है। ऐसे में क्या ये दोनों देश जंग की ओर बढ़ रहे हैं? कवर स्टोरी में आज इसी पर बात। सबसे पहले ये मैप देखिए। ब्लू लाइन कही जाने वाली सीमा के एक तरफ इसराइल है तो दूसरी तरफ ईरान समर्थित लेबनान का हथियारबंद गुट हिजबुल्लाह। ये तनाव ऐसे समय में बढ़ रहा है जब इसराइल घरेलू मोर्चे पर संकट का सामना कर रहा है। बीबीसी संवाददाता Tom Bateman Israel Lebanon border पर पहुंचे और वहां से भेजी ये रिपोर्ट।
इसराइल की सेना इस कथित ब्लू लाइन पर अपनी किलेबंदी मजबूत कर रही है। बॉर्डर के दूसरी तरफ है लेबनान और हथियारबंद गुट हिजबुल्लाह। इन कटीले तारों को सुरक्षा के लिए लगाया गया है और इस सीमा पर एक बार फिर से तनाव दिखने लगा है।
वो हिजबुल्लाह का चेक पॉइंट है और वहाँ एक गाड़ी है।
और उस पहाड़ी के आगे सब लेबनान है। दो दिन पहले लोग उन पत्थरों पर खड़े थे और हम पर चिल्ला रहे थे, कह रहे थे हम लोग तुम्हें मार देंगे।
यहाँ खेती करने वाले लेवाव का कहना है कि उन्होंने कुछ हथियारबंद लोगों का वीडियो भी बनाया है। क्या आपने इस तरह की चीजें पहले भी देखी हैं या फिर ये नया है?
नहीं, ये नया है। पहले ऐसा नहीं होता था और इससे मुझे थोड़ी घबराहट भी हो रही है। अगर वो लोग मुझे गोली मारते हैं या मारने की कोशिश करते हैं तो सेना हमला कर देगी और हम जंग में चले जाएँगे।
ये करीब एक महीने पहले हुए इजरायली सेना के अभ्यास की फुटेज है। इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच आखिरी जंग साल 2006 में हुई थी। ब्लू लाइन पर दोनों तरफ से इस तरह के तेवर उसके बाद भी देखे गए हैं, पर इस साल माहौल तनावपूर्ण है। हिजबुल्लाह के नेता हसन नसरल्लाह का आरोप है कि इजरायली सेना सीमा का उल्लंघन कर रही है। उन्होंने इसराइल के राजनीतिक अस्थिरता का जिक्र किया और कहा कि इसराइल संकट में है। ब्लू लाइन के पास ही हिजबुल्लाह भी इस ड्रिल के जरिए अपनी तैयारियों का जायजा ले रहा है। ये एक ऐसी लड़ाई है जिसका असर पूरे मिडिल ईस्ट पर पड़ सकता है।
There's a helicopter
यहाँ पर एक हेलीकॉप्टर चक्कर लगा रहा है और आप एक खास मोर्चे पर तनाव महसूस कर सकते हैं। और असल में कहें और बड़े स्तर पर देखें तो ये इसराइल और ईरान के बीच का मोर्चा है और यहाँ पर कुछ होना जंग के हालात पैदा कर सकता है। इसराइल ने अपने कब्जे वाले इस शहर के पास बाड़ लगाई है। ये लेबनान के पास से निकलता है और कुछ सप्ताह पहले ही इस बाड़ को निशाना बनाया गया एंटी टैंक मिसाइल से, जो दूसरी तरफ से आई थी। इसराइल ने गोलाबारी से इसका जवाब दिया। हमने इजरायली सेना से इस तनाव के बारे में बात की।
वो हिजबुल्लाह का ऑब्जर्वेशन टावर है।
तो क्या वे अब भी हमें देख रहे हैं?
हाँ, शायद। वो हमें उकसाते हैं और हम अपनी सीमा की हिफाजत करते हैं। खतरा ये है कि हालात बिगड़ सकते हैं। नसरल्लाह ने पहले भी गलतियां की हैं, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि वो दोबारा ऐसा नहीं करेंगे।
The IDF at full force.
आरोप लगते हैं कि इसराइल ब्लू लाइन का उल्लंघन कर रहा है और लेबनान के ऊपर से उसके विमान जा रहे हैं।
राजनयिक स्तर पर इन समस्याओं को सुलझाने की कोशिश की जा रही है। उम्मीद है कि इसे लेकर समझौता हो जाएगा। हमारे विमान लेबनान के ऊपर उड़ते हैं। ऐसा तभी होता है जब हम देश की हिफाजत कर रहे होते हैं।
दोनों पक्ष नहीं चाहते कि तनाव ज्यादा बढ़े, लेकिन इन तारों के दोनों तरफ मौजूद पक्षों के बीच एक खतरनाक तनातनी का माहौल है और दोनों पक्षों के पास पहले के मुकाबले ज्यादा घातक हथियार हैं।
जैसा कि हमने अभी सुना, इसराइल में विवादास्पद न्यायिक सुधारों की वजह से काफ़ी विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। इसराइल के प्रधानमंत्री बिन्यामिन नेतन्याहू का कहना है कि अदालतों की शक्तियों में कटौती करने वाला यह कानून सरकार की शाखाओं के बीच संतुलन स्थापित करेगा। हालांकि इस प्रस्ताव ने इसराइली लोगों को बांट दिया है और इसराइल में महीनों से बड़े पैमाने पर प्रदर्शन हो रहे हैं।
उधर कब्जे वाले वेस्ट बैंक के उत्तरी हिस्से में संघर्ष जारी है। इसराइली सुरक्षा बलों ने कहा है कि उन्होंने जेनिन कैंप में तीन कथित फलस्तीनी चरमपंथियों को मार दिया है। पिछले महीने एक बड़े सैन्य ऑपरेशन के केंद्र में ये कैंप था। इस साल की शुरुआत से ही इसराइल और फलस्तीनियों के बीच हिंसक झड़पों में तेजी आई है और दोनों तरफ से मरने वालों का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। लेकिन इसराइल-लेबनान बॉर्डर पर बढ़ रहा यह तनाव कितनी चिंता की बात है? क्या ये हिंसक रूप ले सकता है? इस बारे में और जानकारी दे रहे हैं इस क्षेत्र पर नजर रखने वाले बीबीसी मॉनिटरिंग के हिशाम शाविश।
So there have been months of tensions in the tri-border area.
तीन देशों के बॉर्डर वाले इस इलाके में कई महीनों से तनाव जारी है।
It's the area between Israel, Lebanon, and Syria.
यहाँ इसराइल, लेबनान और सीरिया की सीमाएँ लगती हैं।
Uh, there have been a number of security incidents, such as rocket fire from Lebanon into Israel.
यहाँ पर कई घटनाएँ हुई हैं, जैसे कि लेबनान से इसराइल की तरफ रॉकेट दागे गए हैं।
There's also been a number of infiltration attempts.
घुसपैठ की भी कई कोशिशें हुई हैं।
Um, officially, there's no definitive border between Lebanon and Israel.
आधिकारिक तौर पर इसराइल और लेबनान का कोई बॉर्डर नहीं है।
The area is being manned by UN peacekeepers, and they've demarcated a line uh, between both countries, and that's the blue line.
इस इलाके में संयुक्त राष्ट्र के शांति दूतों को तैनात किया गया है। उन्होंने ही एक सीमा खींच दी है जिसे ब्लू लाइन कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र के शांति दूतों को इस बात का श्रेय दिया जाता है कि साल 2006 के बाद से इस इलाके में शांति बनी हुई है।
And the UN peacekeepers have been credited with keeping the peace and the area of stability since 2006. Um, nevertheless, we've seen a number of security incidents over the past year.
हालाँकि फिर भी पिछले एक साल में हमने यहाँ सुरक्षा से जुड़ी घटनाएँ होती देखी हैं।
We've seen rocket fire from Lebanon back in April, uh, which was fired towards Israel.
अप्रैल में लेबनान से इसराइल की ओर रॉकेट दागे गए थे। हमने लेबनान और सीरिया से इसराइल में घुसपैठ की कोशिशें भी देखी हैं।
We've also seen infiltration from Syria and Lebanon into Israel, and we've seen roadside bombs in northern Israel as well.
हमने उत्तरी इसराइल की सड़कों पर बम धमाके भी देखे हैं। ये सब ऐसी घटनाएँ हैं जिससे तनाव बढ़ा है।
So all this has raised the tension.
दूसरी ओर हमने इसराइल और ईरान के समर्थन वाले हिजबुल्लाह दोनों को इस इलाके में सैन्य अभ्यास करते भी देखा है।
Um, in addition, we've also seen both Israel and Hezbollah, which is Iran's proxy in Lebanon, both conducting military drills near the border area. So all this has raised the tensions even further.
एक इसराइली न्यूज़पेपर ने हाल ही में अपनी रिपोर्ट में दावा किया था कि इसराइल की मिलिट्री इंटेलिजेंस ने प्रधानमंत्री बेन्यामिन नेतन्याहू को आगाह किया था कि न्यायिक सुधारों को लेकर देश में हुई उथल-पुथल का फायदा ईरान और हिजबुल्लाह उठा सकते हैं। वो इसे इलाके में रणनीतिक हालात को बदलने के लिए एक ऐतिहासिक मौके की तरह देख सकते हैं। सालों से इसराइल और ईरान एक दूसरे के खिलाफ एक छद्म युद्ध लड़ रहे हैं। इसमें ज़मीन से लेकर समंदर और आसमान से भी हमले हुए हैं। हालांकि दोनों आमने सामने की लड़ाई से बचते रहे हैं, लेकिन अब दोनों देशों के बीच कैसे रिश्ते हैं ये भी बता रहे हैं हिशाम शाविश।
So what we're seeing is a controlled escalation.
असल में जो हम देख रहे हैं वो एक तरह से संयमित उकसावे की घटनाएं हैं और इस इलाके में जो हो रहा है वो दरअसल इसराइल और ईरान के बीच चल रहे छद्म युद्ध का बेहद छोटा सा हिस्सा है।
Um, and you could say that um, what's happening is a microcosm of the region and shadow war between Israel and Iran. Uh, we regularly see war of words between both sides, between the Israeli government and the Israeli army officials and
चाहे इसराइली सरकार हो, वहाँ की सेना हो या फिर हिजबुल्लाह और ईरान हो, इन सब के बीच बयानबाजी चलती रहती है।
Iranian government. Uh, that happens regularly. We also see regular Israeli airstrikes on Iranian targets inside Syria.
सीरिया में ईरान के ठिकानों को भी इसराइल लगातार निशाना बनाता आया है।
That's we've had some fresh airstrikes this morning, so that continues to happen.
आज सुबह ही कई हवाई हमले हुए हैं।
लेकिन मुझे नहीं लगता कि तुरंत कोई चिंता की बात है।
Um, in terms of an immediate
और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अप्रैल में जब रॉकेट दागे गए तो इसराइल ने बहुत संयमित रूप से प्रतिक्रिया दी थी।
concern, immediate concern, the reason I say that is because of Israel's
इसने लेबनान के ग्रामीण इलाकों में बस कुछ हवाई हमले किए थे और इसमें किसी की भी मौत नहीं हुई थी।
which happened back in April. Um, Israel responded to that rocket fire in Lebanon with very, a very small number of airstrikes on rural areas, uh, and no one was killed.
और हमने इसराइल के लेबनान में टेंट लगाने की कार्रवाई पर हिजबुल्लाह की प्रतिक्रिया भी देखी थी। कहीं भी हिंसक संघर्ष नहीं हुआ था।
And we've also had um, Hezbollah's response to besiege Israeli convergence into Lebanon by setting up tents.
इसलिए मुझे लगता है कि फिलहाल किसी क्षेत्रीय संघर्ष की आशंका नहीं है।
There has been no armed conflict.
खबर पाकिस्तान से, जहां तोशाखाना मामले में दोषी करार दिए जाने के बाद जेल में बंद पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान ख़ान को राहत दिलाने के लिए उनकी लीगल टीम सक्रिय हो गई है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले को रद्द करने के लिए याचिका दायर की है। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में कैसे हैं हालात, बता रही हैं इस्लामाबाद से बीबीसी संवाददाता Shumaila Jafri।
Former prime minister Imran Khan 5 अगस्त से अपने दिन और रात अटक जेल की कैटेगरी सी की एक बैरक में गुजार रहे हैं और आज वीकेंड के बाद सुबह सवेरे से ही आ, उनकी लीगल टीम काफ़ी एक्टिव नज़र आई। सबसे पहले तो उन्होंने रावलपिंडी की एक अदालत में ये पिटिशन डाली कि इमरान ख़ान की फैमिली को, उनके डॉक्टर्स को और उनकी लीगल टीम को आ, उनसे मिलने की इजाज़त दी जाए और साथ ही साथ में ये दरख्वास्त भी की गई कि इमरान ख़ान को अटक जेल से रावलपिंडी की अडियाला जेल में शिफ्ट कर दिया जाए, जहाँ पे उन्हें बेटर कैटेगरी और बेटर फैसिलिटीज़ मिल सकती हैं। उसके बाद इमरान ख़ान के लॉयर्स की जब उन्हें इजाज़त मिल गई अटक जाने की तो उन्होंने मीडिया से बात भी की और वो काफ़ी होपफुल नज़र आए कि इमरान ख़ान को जल्दी रिलीफ मिल जाएगा।
इस केस के अंदर जो सज़ा सुनाई गई है वो वैसे ही उसके अंदर खान साहब को फेयर ट्रायल नहीं दिया गया, उन्हें सुनने का मौका नहीं दिया गया। तो ये केस जो है सस्पेंशन की हद तक तो फ़ौरन इंशाअल्लाह सज़ा जो है वो सस्पेंड हो जाएगी।
इमरान ख़ान से मुलाकात के बाद उनके लॉयर्स का ये कहना था कि उनके लीडर बहुत हाई स्पिरिट्स में हैं लेकिन उनकी लिविंग कंडीशंस बहुत टेरिबल हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी एक पिटीशन जो है वो फाइल की है जिसमें तोशा खाना का केस, जिसमें कि उन्हें मिस डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स पर तीन साल की सज़ा सुनाई गई है, उस फैसले को नल एंड वॉइड करने और इसमें रीट्रायल की जो है वो एक दरख्वास्त की गई है। इमरान ख़ान की गैर मौजूदगी में उनकी पार्टी एक लीडरशिप क्राइसिस में नज़र आ रही है। उनकी पार्टी में लोग होपफुल हैं, कुछ लोगों का कहना है कि वो शायद कुछ दिनों में वापस आ जाएंगे, लेकिन एनालिस्ट जो हैं इंडिपेंडेंट वो ये समझते हैं कि उनको कुछ दिन भी लग सकते हैं, कुछ महीने और कुछ हफ्ते भी लग सकते हैं। तो वो कब तक वह रिलीज़ होंगे ये कहना मुश्किल है, लेकिन उनकी गैर मौजूदगी में इस वक्त जो एक कमी दिखाई दे रही है वो है स्ट्रॉन्ग लीडरशिप की। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी पार्टी को लीड कर रहे हैं और उन्होंने एक प्रोटेस्ट कॉल भी दी थी कंट्री वाइड इमरान ख़ान के अरेस्ट के बाद, लेकिन उसके ऊपर रिस्पांस जो है वो काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है।
तो जो यहाँ पर एक ओपिनियन है तो समझा ये जाता है कि इमरान ख़ान जब तक खुद मौजूद नहीं होंगे तो उनकी पार्टी जो है वो काफ़ी कमज़ोर रहेगी और जो एक आवाज़ इस वक्त पार्टी को चाहिए, एक एक मजबूत स्ट्रॉन्ग वॉइस इमरान ख़ान की रिलीज़ के लिए और ताकि उनको रिलीफ मिल जाए कानूनी तौर पर, वो जो है एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप की एब्सेंस में काफ़ी बड़ा चैलेंज होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए।
और इमरान ख़ान की गिरफ्तारी के बाद क्या उनका सियासी भविष्य खतरे में पड़ गया है, इस बात को लेकर पाकिस्तान में काफ़ी चर्चा हो रही है। अब बात कंबोडिया की, जहां दुनिया में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले नेताओं में से एक कंबोडियाई प्रधानमंत्री हुन सेन ने अपने बड़े बेटे को सत्ता सौंप दी है। देश के राजा सिहारमोनी ने हुन मनेट को कंबोडिया के अगले प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया है। जुलाई महीने में हुए चुनाव में भारी जीत के कुछ दिनों बाद ही हुन सेन ने घोषणा की थी कि वो पद छोड़ रहे हैं अब और अपने सबसे बड़े बेटे हुन मनेट को सत्ता सौंप रहे हैं। इसके साथ ही हुन सेन का 38 साल लंबा शासन समाप्त हो गया। हुन मनेट, जो हाल तक रॉयल कंबोडियन सेना में कमांडर थे, उन्हें लंबे समय से इस भूमिका के लिए तैयार किया जा रहा था। इस बारे में और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं बीबीसी संवाददाता जोनाथन हेड।
Hun Sen's eldest son, Hun Manet,
हुन सेन के सबसे बड़े बेटे 45 वर्षीय हुन मनेट अब देश के नए प्रधानमंत्री हैं। हालांकि नई सरकार पर आखिरी मुहर के लिए उन्हें अगले कुछ हफ्तों में संसद के पास जाना होगा। लेकिन ये भी एक औपचारिकता मात्र ही है, क्योंकि पिछले चुनाव के बाद सत्तारूढ़ दल का संसद में दबदबा है। वही चुनाव जिसमें देश की मुख्य विपक्षी पार्टी को चुनाव लड़ने से रोक दिया गया था। तो नए प्रधानमंत्री युवा हैं, एक अलग पीढ़ी से आते हैं जिनके बारे में वास्तव में बहुत कम लोग जानते हैं। वो कंबोडियाई सेना के प्रमुख रहे हैं। उन्होंने पश्चिमी देशों में शिक्षा हासिल की है, अपने पिता के विपरीत जो खमेर रूज के क्रांति के कठिन दौर से निकले थे। इनकी पृष्ठभूमि काफी अलग है, लेकिन राजनीति में अभी कच्चे हैं। वो पिछले लगभग एक साल से ही राजनीति में सक्रिय हैं, इसलिए कोई नहीं जानता कि वो कैसे प्रधानमंत्री साबित होंगे।
kind of prime minister he's going to be.
Football के खेल ने कईयों की जिंदगी बदली है और गुजरात के पाटन जिले का महादेवपुरा गांव भी इनमें से एक है, जहां फ़ुटबॉल ने कई लड़कियों की जिंदगी संवार दी। इस अकेले गांव ने देश को 70 से अधिक महिला फ़ुटबॉल खिलाड़ी दिए हैं। देखिए इस गांव से बीबीसी संवाददाता तेजस वैद्य और पवन जायसवाल की ये रिपोर्ट।
હું કહું ને તો હું
अगर मैं एक भी दिन प्रैक्टिस नहीं करूं तो ऐसा लगता है कि आज कुछ मिस हो रहा है।
ન ભાવે.
मैंने 16 बार नेशनल लेवल फ़ुटबॉल टूर्नामेंट में हिस्सा लिया है और पाँच मेडल भी जीते हैं।
બહાર ગઈ ત્યારે.
सिर्फ और सिर्फ फ़ुटबॉल की वजह से मुझे भारत और यहाँ के लोगों को जानने का मौका मिला। खेलने के दौरान ही मुझे इस देश की अनेकता में एकता देखने को मिली और यहाँ के लोगों को समझने का भी मौका मिला।
महादेवपुरा में फ़ुटबॉल की एक कहानी शुरू हुई साल 2010 में, जब एक स्थानीय पुलिसकर्मी ने गाँव के एक प्राइमरी स्कूल को तोहफे में फ़ुटबॉल गिफ्ट किया। लड़कियों ने इस मौके का फ़ायदा उठाया और फ़ुटबॉल लेकर मैदान में उतर गईं। फिर इसी साल आयोजित हुई स्टेट लेवल प्रतियोगिता खेल महाकुंभ गाँव की लड़कियों के लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुआ।
બે હજાર દસથી જે પહેલો જ ગુજરાત સરકારે આયોજિત કર્યો ત્યારથી અમારા મહાદેવપુરા ગામની
लड़कियों ने खेल महाकुंभ में हिस्सा लिया और हर किसी को अपनी परफॉर्मेंस से आश्चर्यचकित कर दिया।
पाटन में जिला स्तरीय खेल महाकुंभ का आयोजन हुआ था। लड़कियों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लिया था, लेकिन इनके पास न तो किट था और न ही फ़ुटबॉल बूट। इन लड़कियों ने नंगे पैर ही खेला था।
फ़ुटबॉल की वजह से लड़कियों के क्लास ड्रॉप आउट रेट में भी कमी आई है।
इससे पहले तक गाँव की लड़कियाँ क्लास सेवेंथ के बाद स्कूल आना छोड़ देती थीं, लेकिन अब वो हायर एजुकेशन के लिए आगे बढ़ रही हैं। पंद्रह से ज़्यादा लड़कियाँ अलग अलग कोर्सेज में अलग अलग कॉलेज में हैं। करीब तीस लड़कियाँ क्लास एट से लेकर क्लास ट्वेल्व तक में हैं।
છોકરીઓ જેવી છે. साल 2023 फीफा वर्ल्ड कप का थीम है पुरुष और महिला खिलाड़ियों के बीच गैर बराबरी को कम करना। पुरुषों की तुलना में महिलाओं को खेल के क्षेत्र में कम मौके मिलते हैं। महादेवपुरा की इन खिलाड़ियों को भी मदद की।
हमें अच्छी प्रैक्टिस के लिए फ़ुटबॉल किट की ज़रूरत है। मैं राज्य सरकार से निवेदन करती हूँ कि हमें किट्स दी जाएँ ताकि हम सही तरीके से प्रैक्टिस कर सकें और अपने खेल को और बेहतर कर सकें।
फ़ुटबॉલ માટે અમારે કોઈના પાસે ગાઈડન્સ લેવું પાટણની અંદર કોઈ
पूरे पाटन ज़िले में कोई फ़ुटबॉल कोच नहीं है। हम राज्य सरकार से अनुरोध करते हैं कि वो किसी फ़ुटबॉल कोच को नियुक्त करें ताकि लड़कियों को अच्छी ट्रेनिंग मिल सके।
फ़ुટબॉલ કોચ મુકાય.
और कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक के लिए आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट बी बी सी Vidit। आज के लिए इतना ही। बीबीसी दुनिया के साथ हम कल फिर इसी वक्त हाजिर होंगे।